उत्तर प्रदेश में विधानसभा का चुनाव है और उसकी गर्माहट बिहार तक है। बिहार तक यहां तक है कि कभी जदयू के नेता, जदयू पार्टी बीजेपी से टिकट चाहती थी और लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास भी चाह रही थी, मगर किसी का दाल वहां गलते हुए नजर नहीं आया बीजेपी के साथ। बीजेपी के तमाम प्रवक्ता से जब सवाल और जवाब लिया गया प्रदेश अध्यक्ष तक से, तो उन्होंने कह चुके कि उनकी राज्य स्तर की पार्टी है, उनसे गठबंधन हमारा वहां है, वहां की बातें वहां होगी, यहां नहीं होगी। अभी हम बात कर रहे हैं प्रोफेसर विनीत जी, जो ljp ramvilas पार्टी के प्रवक्ता हैं, उनसे पिछले भाग में आप सुने थे कि किस प्रकार से जहरीली शराब और बिहार में मची लूट और क्राइम के बारे में जवाब दे रहे थे। अब मैं बात कर रहा हूं उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर। विनीत जी, इसको कैसे आप देखते हैं? उत्तर प्रदेश चुनाव में, विधानसभा के चुनाव में जिस प्रकार से chirag paswan ने अकेले लड़ने का निर्णय लिया या फिर उनको कोई गठबंधन सहयोगी साथी नहीं मिल पाया, यह भी एक कारण हो सकता है, तो क्या वहां भी बिहार जैसी स्थिति के लिए तैयार हैं या फिर अपना नाम जुड़वाने के लिए इलेक्शन में वो लगातार इस प्रकार से अपना कह सकते हैं, एक प्रकार से यह भी कह सकते हैं कि अकेले चुनाव लड़के अपना दमखम भी देखना चाहते हैं?
देखिए, पहले तो मैं ये बता दूं आपको कि हमारा कोई भी ये मंतव्य नहीं था कि बीजेपी से हमारा साठगांठ हो उत्तर प्रदेश में। जहाँ तक बात रही कि U.P चुनाव में हम अकेले लड़ रहे हैं, तो हाँ, हम अकेले लड़ रहे हैं, सौ सीट के ऊपर हम लड़ेंगे। और जैसे कि हर पार्टी कोई भी चुनाव आधे हृदय से नहीं लड़ती है, और पूरे दमखम से लड़ती है। और लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास भी अपवाद नहीं है। हम लोग पूरे जोश खरोश से, पूरे अपनी मजबूती से लड़ेंगे वहाँ पे हम। और कुछ दिनों में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री chirag paswan जी का दौरा वहाँ पे चालू होगा और 10 मार्च को हम रिजल्ट में ज़रूर देखेंगे परिणाम में कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास बहुत अच्छा वहाँ पे परफॉर्मेंस देने वाली है।
अच्छा, क्या सीटें बचाइएगा या जमानत, जमानत भी बचाइएगा?
नहीं नहीं, आ, हम जीतने की बात कर रहे हैं।
सीटें जी
जमा
कितनी, मतलब बिहार में जीते नहीं, उत्तर प्रदेश में कैसे जीत जाएंगे?
देखिए, बिहार में जो हम चुनाव लड़े थे, जिस आशय से चुनाव हम लोग लड़े थे, हमने उसमें सफलता प्राप्त की। हमारे ही कारण जदयू तीसरे नंबर की पार्टी बनी। उत्तर प्रदेश में हम चुनाव जीतने के लिए लड़ रहे हैं और मैं आपको बताना चाहूँगा कि 10 तारीख को आ, सुखद आप समाचार सुनेंगे कि हम डिसेंट परफॉर्म करेंगे वहाँ पे और मुझे लगता है कि दस से पंद्रह सीट हम लोग अपनी झोली में लेके आएंगे।
ख्याली पुलाव बातें बिहार में भी, उपचुनाव में भी, उत्तर प्रदेश में भी, लगातार हर जगह पर ख्याली पुलाव बातें।
देखिए, ये रविकांत जी, ये आपको लगता है कि आप हमारी पार्टी को थोड़ा सा कमज़ोर आंक रहे हैं।
नहीं, परिणाम से, परिणाम जिस प्रकार से
नहीं तो जब तक परिणाम नहीं आएगा तब तक आप ये कैसे कह सकते हैं? आप 10 मार्च को इंतजार कीजिए। हमने कहा है कि जिस हिसाब से बिहार के लोग, उत्तर प्रदेश के लोग chirag paswan जी से प्रभावित रहते हैं, वो परिणाम में फलीभूत होने वाला है। तो ये ख्याली पुलाव नहीं है, ये आ, कहते हैं ना मुंगेरी लाल के हसीन सपने नहीं है, ये बिल्कुल वास्तविकता है। और हमने अपना रणनीति बनाया है और हम लोग ज़मीनी स्तर पे उतर के और रियलिटी, वास्तविकता की बात करते हैं।
हम आपकी पार्टी को कम नहीं आंक रहे थे, मगर जैसे पिछला चुनाव होता है ना, उत्तर प्रदेश में भी पहले भी लड़ी है, तो जदयू भी लड़ती है जो यहाँ पर की पार्टी है।
जी।
आरजेडी तो समझदार रहती है कि भाई अपना बचा लो इज्जत किसी भी तरह से, तो कहीं ना कहीं चुनौती फेस करने के लिए कह सकते हैं कि या पार्टी विस्तार चाहते हैं chirag paswan, तो कितनी सीटों, सौ सीटों पर आप लड़ रहे हैं, जमानत कितने पर बचाइएगा?
जमानत हम जीतने की बात कर रहे हैं, जमानत की तो बात ही नहीं हो रही है। और अगर राजद अगर डरता है तो हम लोग डर के जीने वालों में से नहीं है। जदयू का क्या जनाधार है वो हम और आप जानते हैं, उनका क्या अपना मंतव्य है चुनाव लड़ने के लिए मुझे नहीं मालूम है। लेकिन हाँ, बात करेंगे लोक जनशक्ति पार्टी के लिए तो जमानत की बात छोड़िए, हम लोग चुनाव वहाँ पर जीतने के लिए और कहीं ना कहीं देखिएगा कि हम लोग सरकार में भी आ सकते हैं।
जदयू पे क्यों नहीं बात करेंगे सर? जदयू पे तो आपके नेता पूरा एकदम हिलाए हुए रहते हैं, वहाँ पूरा एकदम नीतीश कुमार और जनता दल यू को बहुत चीज़ सुनाते रहते हैं,
नहीं, ऐसी पार्टी के बारे में क्या बात करें जो 16 साल से बिहार में राज कर रही है और इस बिहार को बिल्कुल बदहाल करके छोड़ा है, तो ऐसे पार्टी की क्या बात करेंगे जहां उनका कोई ना जनाधार है, कहीं भी खड़े हो जाते हैं।
फिर भी मुख्यमंत्री उनका है, आपके पार्टी का तो chirag paswan मुख्यमंत्री नहीं है।
तो ये तो बात जानते हैं रविकांत भाई कि आप तो ये परिस्थिति के मुख्यमंत्री हैं। तीसरे नंबर की पार्टी, ये डेमोक्रेसी की विडंबना है कि तीसरे नंबर की पार्टी के जो, जो मुखिया हैं वो बिहार चला रहे हैं वो ठीक है, लेकिन जनता देख रही है, आने वाले चुनाव में देखिएगा नीतीश कुमार और उनकी पार्टी का क्या हश्र होता है।
एमएलसी का भी चुनाव है बिहार में, साथ ही हम उसको उसके लगे भी हम chirag paswan की पार्टी से यानी कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पार्टी से हम जवाब ले लेते हैं, एमएलसी चुनाव में क्या स्थितियां रहने वाली हैं?
एमएलसी में बिहार जो, जो लोकल बॉडीज़ की जो चुनाव है चुनाव हो होने वाला है उसमें हम, हम हमारी हमारे उम्मीदवार जरूर उतर रहे हैं और उसके लिए तीन चार दिन
कितने पे? चौबीस सीटों, चौबीस सीट पे है, किसी गठबंधन या अकेले?
नहीं, अकेले ही लड़ेंगे हम लोग। दो तीन दिन पहले लंबी मीटिंग संसदीय बोर्ड की चली थी जिसमें कि जिसकी अध्यक्षता हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan जी कर रहे थे और एक से दो दिन के अंदर में उम्मीदवारों की सूची जारी होगी और यहाँ भी हम बढ़िया परफॉर्मेंस करेंगे। और ये हम इसलिए कह रहे हैं कि आशीर्वाद यात्रा हो चाहे chirag paswan की कहीं का भी यात्रा हो बिहार में, शराब को लेके, अपराधियों को लेके, तो वहाँ पर जो अपार जो जन समर्थन मिल रहा है वो दिखाता है, वो द्योतक है कि एमएलसी चुनाव में भी हम बढ़िया परफॉर्म करने वाले हैं।
बार बार कहते हैं कि अपार जन समर्थन अपार, मगर चुनाव परिणाम में आपके नज़र क्यों नहीं आता है? इस इसी बार उपचुनाव में देखिए विनीत जी कि किस प्रकार से पाँच पाँच हजार वोटें, पिछली बार से वोटें आधा हो गई, इसका मेन रीजन क्या रहा?
देखिए, पहले तो ये बात समझ लें कि हम लोग उपचुनाव में तारापुर कुशेश्वर स्थान में एक राष्ट्रीय पार्टी से हम लोग ऊपर थे, कांग्रेस से हम लोग ऊपर थे हम लोग। जहाँ तक बात है कि इतना कम वोट क्यों आया, तो उपचुनाव में जहाँ तक मेरी समझ में है,
हराना तो नीतीश को न था कि कांग्रेस को हराना था?
नहीं मेरी बात सुन लीजिए पूरी बात। जहाँ तक मुझे लगता है कि उपचुनाव में लोगों ने कंसोलिडेट होकर वोट दिया और जो मुख्य जो लड़ाई थी वो मुझे लगता है कि जदयू में और राजद में थी। तो जो हमने जो सोचा था,
मुख्य लड़ाई नहीं, सभी जगह इन्हीं दोनों में लड़ाई होती है, मतलब बीजेपी, जदयू और राजद, फिर आपका नंबर आता है।
देखिए, जो जो पूर्व की बात है मैं उसकी बात नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ, हम हमारी पार्टी ऐसी पार्टी है जो कि हार और जीत में निर्णायक भूमिका में रहती है। जहाँ तक हम बात उपचुनाव की कह रहे थे तो वहाँ पे थोड़ी सी कमियाँ रह गई थी जो कि हम लोग आने वाले चुनाव में बिल्कुल उसको पूरा कर लेंगे। और रविकांत भाई, आपको मैं बता दूं और ये बात आप गांठ बांध करके रख लें कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास आने वाले समय में केवल बिहार में ही नहीं, भारतवर्ष पे एक बहुत ही प्रमुख पार्टी बन के उभरेगी।
जी, इसके लिए बधाई, शुभकामनाएं कि आपकी पार्टी बड़ी बने और आपकी पार्टी और बेहतर हो। मगर आपकी रणनीति में कमजोरी रह जाती है या फिर कैंडिडेट कमजोर रह जाते हैं या फिर आपके नेता में कुछ ऐसा दमखम नहीं रहता है, क्या कमी रह जाती है?
देखिए, पहले हमारे नेता में तो खैर आप उसको कमज़ोर तो कभी कह नहीं सकते हैं आप, क्योंकि पूरा बिहार और पूरा देश जानता है कि chirag paswan जी क्या कि जो व्यक्तित्व जो है, जो उनकी परिपक्वता है, जो उनका जो रणनीति है, वो वो अद्वितीय है, उसका कोई काट नहीं है। हाँ, चुनाव बड़े पैमाने पे जब होता है तो कहीं ना कहीं छोटी-छोटी कमियां रह जाती हैं, जिसको कि हम लोग संज्ञान में लेके पूरा करेंगे।
अनुभव की कमी
नहीं, अनुभव की कमी नहीं कह सकते हैं। हमने कहा कि 99% चीज़ें थोड़ा सा हम बेहतर कर जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ी सी उपचुनाव की मैं बात करूँ तो कहीं ना कहीं थोड़ी कमी रह गई थी, तो जिसको कि आने वाले चुनाव में जिसका कि रिपीटिशन नहीं होगा, जिसकी पुनरावृत्ति नहीं होगी। और जैसे मैंने कहा है कि लोक जनशक्ति पार्टी आने वाले समय की बहुत एक मजबूत और प्रमुख पार्टी बिहार हो।
कब तक, कब तक सर?
अभी 2022 चल रहा है, मैं एक 2030 से पहले 2024-25 के चुनाव में आप देखिएगा कि हमारी
तीस। अच्छा, इस बार उत्तर प्रदेश के चुनाव को लेकर हम शुरू किए थे, जैसे कई जगह पर कई पार्टियां लड़ती है, क्षेत्रीय पार्टियां वहां पर अलग अलग स्टेटों में। जदयू को ही देखते हैं कि कई सीटों पर सैकड़ा हजार भी नहीं पहुंच पाती है, कई कुछ सीटों पर सैकड़ा भी नहीं। तो आप लोग मतलब वहां पर कभी 100-200 वोट भी आई आ, आ सकती है, इसको इसको कैसे देखते हैं आप?
नहीं, देखिए, अब आप पका रहे हैं, 100-200 वोट किस बिना पे आएगी? हमारे जो जो अध्यक्ष जी हैं उनका जो विज़न है, हमारी जो पार्टी का विज़न है, हम देश को, प्रदेश को सर्वोपरि मानते हैं, जनता के दुख दर्द में हम खड़े होते हैं। तो क्या जनता ये बात नहीं देखती है? तो 100-200 वोट आने की बात ही नहीं हो रही है, बात तो हो रही है यहाँ पर जीतने की। अब जदयू को चौंसठ वोट आए गुजरात में, या 100 वोट आए या 200 वोट आए, उनका अपना परेशानी है। और
अच्छा, अगर आप विधायक उत्तर प्रदेश में जीत गए, मान लिए कि 100 सीट पे लड़ रहे हैं, 5 विधायक जीत गए, समर्थन किसको कीजिए?
उस समय की परिस्थिति हम देखेंगे और इसका निर्णय हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी लेंगे। जी,
सारे निर्णय राष्ट्रीय अध्यक्ष लेंगे, सारे निर्णय सब कुछ, तो मतलब कि एक ही एक ही नेता न हुआ है।
राष्ट्रीय अध्यक्ष किसकी सम्मति से निर्णय लेते हैं? वहाँ के जो उत्तर प्रदेश के जो हमारे अध्यक्ष जो हैं, प्रदेश अध्यक्ष मणिशंकर पांडे जी, उनके साथ बैठ करके चीज़ें डिसाइड होती हैं। ऐसा नहीं है कि chirag paswan जी कोई तानाशाही कोई फरमान जारी करते हैं। जो भी पार्टी का वहाँ पे रवैया होगा, पार्टी का जो जो सलाह होगी और वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष से मिल के बैठ के बात करके तब निर्णय लिया जाएगा।
चलिए, बात कर रहे थे हम प्रोफेसर Vinit Singh जी से, जो तमाम बातों को लेकर, उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर और mlc चुनाव को लेकर जवाब दे रहे थे। हम अभी के लिए इतना ही कहेंगे, आप बने रहिएगा Jhakas Bharat के साथ। मेरा नाम हुआ रविकांत और तमाम खबर देखने देखने के लिए और बिहार पॉलिटिकल अपडेट्स और बिहार से जुड़ी हुई राजनीतिक खबरें और तमाम जो समय मिलता है उसमें और भी तमाम खबरें चलती है, आप देखते रहिएगा, बने रहिएगा Jhakas Bharat पर। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा। अभी हमारे साथ प्रोफेसर विनीत जी थे, इतने सवालों का जवाब देने के लिए। कई सवाल तीखा भी रहता है, इसके लिए कोई अन्यथा नहीं लीजिएगा, बाकी हम पूछते रहेंगे इसी प्रकार से, क्योंकि हमारा पूछना काम है कि और जवाब लेना काम है।
नहीं नहीं।
अभी के लिए धन्यवाद।